असलाम अलेकुम, वेलकम टू आर्बियस चैनल, इस चैनल में आपको अपनी बेहतरीन रेसिपीज बताऊंगी और आपको साथ साथ इंपोर्टेंट टिप्स भी धूंगी, उमीद है आपको मेरी रेसिपीज और वीडियोज पसंद आएं, अगर आपको मेरी वीडियोज पसं दोएंज सकी आज मैं आपको बतारही हूं लहुरी फिष की रैसीपिपी इसमें मैंने सवा किलो मचली ली है आप कोई भी मचली अपनी बसंद की ले सकते हैं मुझे ये एक पानी की मचली मिली है मुझे नहीं पता इसका नाम लेकिन अच्छी लग रही थी तो मैंने ले ली और ये बेसन है तक्रीबन दो कप है इसमें और एक एक टी स्पून मैं अद्रेकलिसन करूंगी अंडे दो है फैंट के इसमें मेरीमेट करूंगी में इसके धनियाक मोटा कुटावा है एम्ली पजाए तो में गदेवी का बाल्डा मुझेस छीए ग़ ड्यादी को प्रेसिच में माले सकते है अगर किसी को कल दो हमेग कर दो दिद्रेकल अधा घ्रिदी मर्ज प्रिदेध्य है 15 ठीए स्पून ने थीमियों है 15 कू त्रेधन तीज़ जवाइन है और दो टीस्पून इसमें सॉल्ट है यह एकॉर्डिंग पनिटेस के ले सकते हैं और पानी भी इसमें थोड़ा बहुत जाएगा मैंने रख लिए अगर अंडे जाहर है उससे वह बैटर अगर थिक रहेगा तो ना काफी हो तो थोड़ा सा पानी भी मैं यह बैसन में मैं ड्राइ इंग्रीजिंट्स पहले डालूंगी सॉल्ट डालूंगी सारे स्पाइसेज मैं इसमें डालूंगी तो निए अगर जो है मैं फिश में डाल देती है और बैटर जो मैं वरांगी यह थोड़ा सा थिक होगा इसी में मैं दाल रही हूं थोड़ा सा यह पल्प इसका अभी सीड्स जो है वो साही से हुआ नहीं था इसका तो मैं सीड इसके निकाल लेती हूँ करने में अभी साथ 1 फोर्थ पिप यह पल्प इम्ली का यह मैंने इसमें डाल दिया कच्रा नहीं डाले चान लें इसको तो ज्यादा बरता है इसके रावा अंडा जाएगा इसमें यह मिक्स है अधरक लसन की पेस्ट तो मैं यह दो टी स्पून ले रहीं क्योंकि एक मुझे अधरक का चाहिए था पेस्ट का और एक लसन का जाया तो यह हो गया इसमें अधरक पानी जितना जरूरत है अधर करोंगी थिक सा बैटर बनाऊंगी ज्यादा इसको पतला नहीं है करना क्योंकि फिश पे लगेगा थो थोड़ा सा पानी उसका भी निकलेगा पैटर बन के तियार है थोड़ा सा मुझे पानी आइट करना पड़े और यह फिश है और यह बड़ा बरतन मैंने ले लिए और इसके लगाती जाओंगे मैं इसके साथ और इसमें डालती जाओंगे फिर इसको मिक्स करोंगे यह इजी वे है तो यह सारे लग जाएगा इसके बाद बन जाएगा थो है थोड़ा से चार्ट नसाला भी डाले तो थोड़ा और अपने तेस्ट के मताबग इसमें पाइसे और एड़ करने तो अपने नहीं तो एक उपने smear कर बाइसे नहीं है, इस रैडी प्रोसेडर कंप्रीत हो गए, और ये मैलेनिट हो गई है, कि अब शर्फ दो तो फ्राइक इन्यूंत होगा जब अब सर्फ 2 और गदे के बाद सर्फ और बार सब फ्राइक हो तुष्छा साथ नियूंगी हो। ज्यादा नहीं डालूगी और पहले माए की एक तफाप करूँगी और अब आद दुबारासे डी फ्राइ करेंगी जैनल अगर आपको मेरी वीडियोज पसंद आए तो आप मेरे वीडियोज चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और ब्लाइब करें घ्रेस्टि के अज़ आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी नहीं आने वाली तमाम वीडियो आप तक पहुंच सकें शुक्रिया करें झाल झाल